कि हेलो गाइस विल्किम बैक तो अनदर ब्रांड न्य वीडियो मेरा नाम है साथ आप देखरें क्रिप्टीव इंडेटीव चैनल तो आज की इस वीडियो माई हम बात करने वाले हैं एक और नए प्रोजेक्ट के बारे में जो की गेमिंग प्रोजेक्ट है अनदर नेटवर्क पर तो यहां पर हम बात करें कितना टाइम बचा है एक दिन और तेश गंटे जो है अभी बचे हैं और यहां पर एक BUSD में आपको कितने सीड क्रायो वार जो है क्रायो वार जो टोकन्स मिलेंगे वो हैं एक BUSD में 35.7 तो यहां पर अगर हम बात करें पार्टिस्पेंट्स यहां पर अभी अज जो है एक दिन और तेश घंटे जो है बचे हुए हैं पूल इंफोमेशन यहां पर जो है डेट जो है यूटी सी टाइम के हिसाब से है और मिनिम्म अलिगेशन जो है टो बी अनॉंस्ट मैक्सिमम अभी नहीं बताई गई और यहां पर टोकन का प्राइज अगर हम बात करें तो एक भी यूस्टी के 35.71 जो है सी वार टोकन आपको मिलेंगे टोकन इन्फोमेशन अगर हम बात करें तो सिंबल होने वाला है सी वार और उसके बाद नेम होने वाला है क्राइव वार एड्रेस जो है to be announced decimals 18 होंगे और total supply जो है अभी 0 दिखा रहा है लेकिन यह जो है अभी announcement नहीं होई है about the project cryo war is a real-time multiplayer person versus person arena nft game developed in unreal engine on the solana network तो यहां पर हम इनकी website पे चलें तो बहुत सरे लोग बोल रहें के भाई हम कैसे जो है यहां पर participate कर सकते हैं तो आपने simply जो है cd5.fund पर आना हो और यहां पर cryo war पर आना हो उसके बाद connect wallet पर क्लिक करना है और wallet पर क्लिक करने के बाद यह वाले wallet जो है आपके सामने आ जाएंगे और यहां पर अगर आप किसी भी इन में से wallet को यूज करते हो और इन wallet में जो है आप यहां के meta mask भी select कर सकते हो ledger live, infinity wallet, encrypted link तो यहां पर इन wallet को connect करके जो है आपने जो है यहां पर आप payment कर सकते हो यहां पर cryo war के official website पर आ चुके हैं यहां पर अगर हम देखिए यहां पर यह जो है official website क्राइओ वार का logo है और उसके बाद next generation blockchain multiplayer game तो यहां पर jump right to battle and prove your wallet in a action peaked mobile यहां पर पूरी तरह से आप अगर और information चाहते हो जादा बोर नहीं करूंगा आपको यहां पर about cryo war आप पर सकते हो cryo war is real time multiplayer तो यहां पर cryo war is amalgam between tradition gaming experience and best practices of blockchain world DAW voting NFT and decentralized finance NFT and D5 का मिली जूली सरकार है यहां पर NFT और D5 दोनुच यूज में आएंगे तो कुछ ऐसा interface है इस website का जो की बहुत देखने में तो बहुत जादा अच्छा लग रहा है unreal visuals for real तो यहां पर unreal engine पर जो visuals हैं वो ऐसा लगता है कि जैसे real हों और उसके बाद अगर हम यहां पर बात करें no pay to win we are proud to announce that nothing in the cryo war is game store offers any player a competitive advantage over another तो यहां पर जो है आप खेल के ही जो है अपना rank बढ़ा सकते हो यहां पर pay करके आपका rank नहीं बढ़ सकता everyone fights on an even playing field and only skin skill can carry you up the ranks तो यहां पर short play sessions तो यहां पर जो है सिर्फ three minutes में जो है three minutes यहां फिर उससे less में जो है यहां पर match खतम हो जाएगा यहां पर 30 minutes एक match को खतम करने में आपको नहीं लगेंगे built on solana platform तो solana platform पर यहां जो है यह बना हुआ है यहां पर zero fees है 50,000 transactions per second with block completion of 400 ms and low to zero fees of 0.0001 dollar per transaction तो secure growth है solana is audited by fortune 500 preferred security firm ironclad तो यहां पर बहुत सारी चीज़ें solana के बारे में बताई गई हैं और solana जो है उसकी वज़ा से अच्छा है किन किन चीज़ों से किन किन वज़ा से जो है solana network अच्छा है वो चीज़ें यहां पर बताई गई हैं और यहां पर कुछ जो हैं क्रेक्टर्स जो है दिये गए हैं गेम के यहां पर इनके नाम पढ़ना थोड़ा मुश्किल है ACS heavy उसके बाद यहां पर जो है walkry यह जो है कुछ जो है आपको देखने को मिलेंगे centaurian और उसके बाद यहां पर अबाउट us यहां पर team CEO और उसके बाद यह जो हैं CFO हैं उसके बाद यह COO हैं और उसके बाद यह जो हैं CPO हैं और यहां पर join us यहां पर इनके जो है आप टेली ग्राम और YouTube और Twitter पर इनको जो है फोलो कर सकते हो और जादा information के लिए यहां पर अभी हम एक और जो है यहां पर एक और IGU है उसके बात करने वाले हैं और यहां पर जो है यह होने वाला है first ever cross chain NFT teleport and space hamster enabling the cross chain opportunities for the NFT industry proud member and conductor of the metaverse तो यह यहां पर NFT and metaverse जो है दोनों का combination होने वाला है Scotty Beam तो यहां पर जो है cross chain opportunities मतलब यहां पर जो है multiple जो है NFT multiple जो है networks पर होंगी जैसे Solana, BSC या फिर और किसी network पर होंगी तो वहां पर आप एक ही जगा पर रख सकते हो तो यहां पर जो है यहां पर सिर्क 55 minute का time बचा है और यहां पर अभी जो है यहां पर अगर जो अभी कितना fund raise हुआ है तो 18.71% यहां पर fund raising हो चुकी है 153,350 BUSD जो है इन्होंने raise कर लिये हैं और यहां पर participants हुए है 27,70 तो आप कैसे कर सकते हो वह मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया है आपको कैसे यहां पर जो है करना है minimum allocation जो है आपको 0.01 BUSD और maximum allocation 2067 BUSD एक BUSD में आपको जो है 25 Scotty Beam tokens जो है मिलने वाले हैं token information की अगर हम बात करें यहां पर symbol होने वाला है Scotty नाम होने वाला है Scotty Beam और decimals होने वाले है 18 address to be announced है अभी total supply होने वाली है जो यहां पर होने वाली है 47,50,000 सिर्फ और सिर्फ 47,50,000 Scotty Beam tokens होने वाले हैं और अगर आप इसको hold करके buy करते हो तो buy करके hold करते हो तो हमें जो है अच्छा खासा इसमें से profit मिल सकता है first ever cross chain NFT teleport and space hamsters enabling the cross chain opportunities for the NFT industry proud member and conductor of the metaverse तो metaverse जो है इसके साथ include है बहुत सारे projects जो है अभी metaverse के उपर आएंगे जो के बहुत अच्छी बात है जैसे NFT और DeFi की hype बनी थी वैसे ही अभी metaverse की hype बन रही है यहां पर अभी हम आ चुके हैं यहां पर scottybeam.io इनकी official website पे cross chain bridge and P2P exchange यहां पर अगर हम बात करें claim your tokens आप यहां पर अपने tokens claim कर सकते हो 10 November 3 बजे शाम को 3 बजे UTC की time के हिसाब से और यहां पर scottybeam की listing होने वाली है UTC time के हिसाब से 10 November को उसके बाद यहां पर अगर हम परना चाहो docking station for tokens from all the blockchains तो उसके बाद अगर हम यहां पर number one बात करें BIM NFT tokens across Ethereum, BSE, Polygon, Sol, Dot, Flow and others उसके बाद यहां पर scotty's flight map, create your NFT tokens in any chain in one click तो यहां पर आप अपने NFT tokens बना सकते हो किसी भी chain में सिर्फ एक ही clip पर verify token origin and price, view trading history, prove the ownership तो यह सारी website भी चीजें बताई हुई है आपको बहुत अची website लगेगी इनकी user interface website का बहुत अच्छा है और project भी जो है वह अच्छा ही लग रहा है उसके बाद अगर अगर हम स्कोटी बिंग के investors की बात करें तो यहां पर आप बात कर सकते हो GGD 10 Ventures की X21 CD5 ने जो है इस project में खुद invest किया हुआ है यहां पर investors में आप चेक कर सकते हो और उसके बाद यहां पर हम अगर बात करें Maven Capital, CyberFi उसके बाद Basics Capital, OIG, Dutch Crypto Investors तो और यहां पर आप चेक कर सकते हो और अगर हम बात करें partners की तो Pixelverse, WGMI, HoloLoot और उसके बाद यहां पर Accred Network, Yallo और यहां पर बहुत सारे जो है इनके partners हैं अगर हम बात करें यहां पर आप इनको जो है इनके official Twitter handle पर आ चुके हैं और यहां पर जो है त्री डेज पहले यह पेंड पोस्ट है यहां पर कुछ ऐसा यहां पर स्कॉटी बीम के बारे में बताया गया है और यहां पर यह आप पहचान पाओगे कि यह किसके जो है NFTs हैं और यहां पर यह जो है यह कौन बंदा है जिसमें आगे BNB का लोगो लगा हुआ और इसके बाद यहां पर अगर हम बात करें इनका लास्ट ट्विट कब आया था 23 मिनर्स पहले आया था और यहां पर 55 मिनर्स तो कम्यूनिटी इनकी बहुत ही स्ट्रॉंग है और बह लिए थी यहां पर कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइज नहीं है कहीं पर अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी है पहले खुद की रिसर्च जरूर करें थिंक्यू वरी मस अपना टाइम निकल के वीडियो देखने के लिए मेरा नाम है असद आप देख रहे थे क्रिप